नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin। दोस्तों, मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी कि हमें कौन सी जगह अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहिए एंड बहुत ईजी टू परफॉर्म हो, हम अपने मोबाइल ऐप से बहुत ईजीली उसे चला सकें। सो, मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ एक पर्टिकुलर Demat Account जहाँ पर आप लोग अपना ओपन करवा सकते हैं, जिसके थ्रू आप म्यूचुअल फंड्स पे भी ट्रेड कर सकते हैं, तो सारी बेनिफिट्स आप लोगों को मिलेंगे। प्लस आप लोग आईपीओ में भी बहुत इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो, एक पूरी सीरीज हम लोग स्टार्ट करेंगे। जो हमारी पहली वीडियो है वो है कि अकाउंट कैसे ओपन करवाते हैं। तो Demat Account आप लोगों को जहां पर ओपन करवाना है that is Groww app. So ये Groww app के ऊपर पूरी डेडिकेटेड वीडियो हम लोगों ने बना रखी है एंड टोटल एट स्टेप्स के अंदर ये पूरी वीडियो एंड हो जाएगी। एट स्टेप्स के अंदर अंदर आप लोग अपना अकाउंट ओपन करवा लेंगे और बहुत ईजी स्टेप्स है। If I tell you that first is sign up, जो यहाँ पर आप लोगों को सारी डिटेल्स शो कर जाएंगी। Sign up, phone, PAN number, basic information, bank account, KYC, choice and sign and last is success. तो टोटल एट बेसिस पे आप लोगों को पूरा अकाउंट ओपन हो जाएगा। एंड हम लोगों ने टाइम फ्रेम्स को डिवाइड कर रखा है अपने यूट्यूब वीडियो पे, तो आप लोग फॉरवर्ड करके भी आराम से देख सकते हैं। सो, बिल्कुल सिंपल एट स्टेप्स है। आइए बढ़ते हैं अपने फ़ोन में एंड चेक करते हैं कि किस तरीके से अकाउंट ओपन करवाया जाता है, और हम लोग मिलेंगे वीडियो के एंड में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Groww app को। सो Groww app को आप प्ले स्टोर या ऐप स्टोर दोनों से डाउनलोड कर सकते हैं। ये आप लोगों को एंड्रॉयड और एप्पल के फ़ोन में दोनों में अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, जब आप Groww app को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो इस साइज का आपको टर्मिनल शो करेगा एंड यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस दिए जाएंगे। या तो आप अपने गूगल अकाउंट से ही कंटिन्यू कर सकते हैं, एप्पल आईडी से कंटिन्यू कर सकते हैं, या फिर आप अदर ईमेल आईडी से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। मैं अदर ईमेल आईडी से कंटिन्यू करता हूँ। जब आप अदर ईमेल आईडी से कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को अपना ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा। ईमेल एड्रेस आप डालिएगा जिस पे आप लोगों को मेल मिलते हैं और उसी पे आप लोगों को ओटीपी भी आएगा। जब आप लोग अपना ईमेल एड्रेस डाल देंगे तो आप लोगों को अपने मेल में जाना पड़ेगा, वहाँ पर आपको ओटीपी आया होगा तो आपको ओटीपी को यहाँ पर प्रेजेंट करना पड़ेगा एंड उसके बाद आप लोगों को वेरीफाई ईमेल आईडी पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप अगर पुराने यूज़र हैं, अगर आप Groww ऑलरेडी एक बार यूज़ कर चुके हैं, SIGN UP कर चुके हैं, तो अगर आपके पास पासवर्ड है तो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल सकते हैं एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। आप लोगों को ओटीपी बिल्कुल अच्छे से डालना पड़ेगा, जो लिखा हुआ है ओटीपी सेंड करा गया है एग्जैक्ट वैसा डालना पड़ेगा, वरना वो ओटीपी लेगा नहीं। उसके बाद सेकंड आता है फ़ोन। फ़ोन में सबसे पहले आप लोगों को अपना PHONE NUMBER डालना पड़ेगा जिसे वो वेरीफाई करेंगे। PHONE NUMBER वही डालिएगा जो आपके पैन या आधार कार्ड से लिंक हो और BANK ACCOUNT पे भी यूज़ होता हो। उसके बाद आप लोगों को अपना PHONE NUMBER को वेरीफाई करना पड़ेगा, उसी पे ओटीपी आएगा, तो श्योर रखिएगा कि आप जिस PHONE NUMBER डाल रहे हैं वो PHONE NUMBER आपके पास ऑलरेडी होना चाहिए।
या तो फिर आप वाया कॉल के थ्रू भी ओटीपी मंगवा सकते हैं। आप लोगों को एक कॉल रिसीव होगा एंड उस कॉल पे आप लोगों को ओटीपी बताया जाएगा जिसे आप डाल सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं जब आप ओटीपी डालेंगे आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। वेरीफाई करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप है हमारा पैन कार्ड, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है बिकॉज केवाईसी की बात हो रही है तो हम लोगों को पैन कार्ड डालना पड़ेगा अपने अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए। सो यहाँ पर आप लोग अपना पैन कार्ड को एंटर करेंगे। कुछ इस तरीके से आप लोगों को पैन कार्ड शो करेगा। आप अपना पैन कार्ड डालेंगे, उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट करना होगा। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आप लोगों को जो पैन कार्ड में आपका नाम है वो नाम आपको नीचे डालना पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को कंफर्म कर देना पड़ेगा। तो जैसे ही आप लोग कंफर्म करेंगे उसके बाद सीधा वो आप लोगों को बेसिक इन्फॉर्मेशन में ले जाएगा, जो कि हमारा फोर्थ पॉइंट था। फोर्थ पॉइंट में आप लोगों को अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, आप लोगों को अपना जेंडर डालना है, मटेरियल स्टेटस डालना है एंड उसके बाद आप लोगों को नेशनैलिटी डालनी है। बेसिक इन्फॉर्मेशन में आप लोगों से पूछा जाएगा कि आप लोग ऑक्यूपेशन टाइप आपका क्या है, आपकी एनुअल इनकम क्या है एंड आपका फादर या मदर नेम क्या है। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें टाइप करनी है। उसके बाद आप लोगों को डायरेक्टली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपसे एक चीज़ और पूछी जाएगी, अगर आप लोग म्यूचुअल फंड्स पे भी इन्वेस्ट करना चाहेंगे इस पे, तो आप लोग किसको नॉमिनी रखना चाहेंगे, तो आप उसका नाम भी डाल सकते हैं एंड वो आपसे क्या रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट स्टेप आता है बैंक इंफॉर्मेशन। बैंक इंफॉर्मेशन में आप लोग अपना बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका S B I, H D F C bank है, अगर यहाँ पर आपको वो बैंक शो नहीं कर रहा तो आप सर्च बैंक पे जा सकते हैं एंड अपना बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप अपना बैंक को मैनुअली भी ऐड कर सकते हैं। नीचे आप लोगों को ऑप्शन दिख रहा है एनुअल मैनुअली बैंक को ऐड करने का, तो आप यहाँ पर बैंक को ऐड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी एरिया वाला बैंक है, फॉर एग्जांपल आपके सिटी पे जो भी जिस एरिया पे आपका बैंक आता है, आप उसको आईएफएससी कोड के थ्रू भी सर्च कर सकते हैं या फिर अपना ब्रांच का नाम डाल सकते हैं एंड उस पर क्लिक करके आप अपने ब्रांच को फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट्स को वेरीफाई करा जाएगा, जो कि हमारा फोर्थ पॉइंट था। एंड बैंक अकाउंट्स पे आप लोगों को अपना अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा। जैसे ही आप अपना अकाउंट नंबर डालेंगे वेरीफाई बैंक होगा, आपको वेरीफाई बैंक पे क्लिक करना होगा एंड उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा जो कि है केवाईसी का। केवाईसी पे आप लोगों को अपना पैन कार्ड को अपलोड करना पड़ेगा कैमरा के थ्रू। आप अपने कैमरे के सामने पैन कार्ड को रख सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं और आपको इस तरीके का विजुअल शो हो जाएगा। उसके बाद आपका जो सेकंड स्टेप होगा केवाईसी पे, आप लोगों को अपना एक स्क्रीनशॉट, अपना फेस की फ़ोटो लेनी पड़ेगी कैमरा को सामने रख के। जैसे ही आप फ़ोटो लेंगे आपको एक ऑप्शन बताया जाएगा कि आप लोगों को कोड टू करके क्लिक करना है। सो आप अपना कैमरा बिल्कुल फेस के सामने रखिएगा एंड फिंगर्स पे टू बनाइएगा एंड उसके बाद आप क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये रिकॉर्डिंग के समय होगा, आप लोगों को ये चीज़ रिकॉर्ड करके यहाँ पर अपलोड करनी होगी।
जो नेक्स्ट स्टेप आता है दैट इज एड्रेस verification. आप लोग एड्रेस का वेरीफाई कर सकते हैं through Aadhaar card, passport, driving licence और वोटर आईडी। जैसे ही आप लोग अपलोड कर देंगे आप लोगों को प्रोसीड टू अपलोड में जाना पड़ेगा एंड उसके बाद आपका आधार कुछ इस तरीके से शो कर जाएगा। इसके बाद आप लोगों को फॉरवर्ड करना है एंड इसके बाद आपसे KYC के कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पर शो कर जाएंगी जो जो आपसे मांगी गई है। मांगने के बाद आपको कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे आपसे पूछा जाएगा कि आप लोगों को stocks पे कितने टाइम का एक्सपीरियंस है, जो कि प्रोसीड टू साइन करने के बाद जो हमारा सेवेंथ ऑप्शन है that is choose and sign. So यहाँ पर आप लोगों को अपना सिग्नेचर को अपलोड करना पड़ेगा, जो कि आप कर सकते हैं। अगर आप वाइट पेपर पे सिग्नेचर करिए एंड उसके बाद उसकी फोटो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप लोगों को म्यूचुअल फंड्स पे ट्रेड करना है या stocks पे ट्रेड करना है। म्यूचुअल फंड्स यहाँ पर Groww ऐप में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करवाया जा रहा है, बट अगर आप लोग stocks पे ट्रेड करना चाहते हैं तो जो अकाउंट ओपनिंग फीस है दैट इज 200 रुपीज़, आपको इस पर टिक करना है एंड प्रोसीड टू पे करना होगा। प्रोसीड टू पे करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपको मल्टीपल ऑप्शंस शो कर जाएंगे, गूगल पे, भीम, PhonePe, net banking, various options आपको शो कर देंगे। आप इसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद जो लास्ट ऑप्शन है दैट इज success. आप लोग अपना फिंगरप्रिंट आईडी डाल सकते हैं या पिन कोड डाल सकते हैं। उसके बाद आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका ऑटोमेटिकली अकाउंट ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको आ जाएगा। You have to just click let's start. Let's start click करते ही आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा एंड आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। सो हम मिलते हैं वीडियो के आखिरी में।
सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप लोगों ने अकाउंट ओपन करवाने के लिए स्टार्ट कर भी दिया होगा। तो डिस्क्रिप्शन पे आपको नीचे लिंक मिल जाएगा जिसके थ्रू आप अपने Groww ऐप से अकाउंट इजीली ओपन करवा सकते हैं एंड विद इन मिनट्स आप लोगों का अकाउंट ओपन हो जाएगा। सो, सीरीज की जो नेक्स्ट वीडियो है उस पर हम लोग Groww ऐप के बारे में और चीज़ें लेकर आएंगे जिस पे आप लोगों को डेवलप करा जाएगा कि Groww ऐप को किस अच्छे ईजी तरीके से यूज़ करा जाता है एंड परफॉर्म कर सकते हैं। सो, हम मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।